नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस सेटलमेंट ज्योग्राफी में, जहां पर आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे दो कॉन्सेप्ट्स, that is एक है प्राइमेट सिटी, प्राइमेट सिटी किसको कहते हैं, और रैंक साइज रूल जिसको हम लोग कोटि आकार नियम भी कहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बट अगेन ये क्लासेस बहुत ज़्यादा रोमांचक होने वाले हैं और इसमें हम लोग वेरियस इंटरैक्टिव वे में इस पूरे क्लासेस को कवर करने वाले हैं। तो ये रहा कुछ कुछ टॉपिक जिसको हम लोगों ने विभाजित किया है, that is primate city के अंडर हम लोग क्या क्या कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे, दैट कैसे ये प्राइमेट सिटी फॉर्म्स होते हैं, एडवांटेजेस के क्या है, डिसएडवांटेजेस क्या है, और ओवरऑल जो प्राइमेट सिटी का कॉन्सेप्ट का एप्लीकेबिलिटी क्या दुनिया में है, अगर है तो कैसा है, राइट। और नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे रैंक साइज रूल किसको कहते हैं, फीचर्स रैंक साइज रूल के क्या क्या है, ओवरऑल इस पूरे थ्योरी को इवेल्युएट करेंगे और इसके ड्रॉबैक्स में भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो ओवरऑल एक होलिस्टिक वे में दोनों कॉन्सेप्ट्स को हम लोग अच्छे से देखने की कोशिश करेंगे। प्राइमेट सिटी, मुख्य शहर जिसको हिंदी में कहा जाता है ना। प्राइमेट सिटी क्या होता है ना, देखो इसका डेफिनेशन देखो, है ना। अगर कोई सिटी है ना, उसका अगर कोई सिटी का पॉपुलेशन साइज दूसरे बड़े वाले सिटी से मिनिमम दुगुना हो तो हम उस सिटी को प्राइमेट सिटी कहते हैं। जैसे ए सिटी ले लो, बी सिटी, तीन सिटी हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। अब इसके पॉपुलेशन को कंसीडर करो that ए में 100 पॉपुलेशन लोग रहते हैं और बी में 40 पॉपुलेशन और सी में 30, है ना। और दूसरा हम कंडीशन लेंगे जहां पर अगेन ए में जो है 100 पॉपुलेशन है, बी में 55 पॉपुलेशन है और सी में 55 पॉपुलेशन है सिर्फ, ठीक है। अब आपको बोलना है दैट इस दोनों में कौन सा प्राइमेट सिटी है। इसका डेफिनेशन देखना, अगर सबसे बड़ा वाला जो सिटी है वो अपने दूसरा बड़ा वाला सिटी से मिनिमम 2 गुना है या फिर उससे ज्यादा है तो उसको हम लोग प्राइमेट सिटी कहेंगे। देखो पहला वाला केस में जो है, मतलब पहला वाला 100 है, इसका आधा कितना हुआ 50, है ना। मतलब दूसरा वाला सिटी का जो पॉपुलेशन है वो 50 या फिर 50 से कम होना चाहिए, या फिर अदर वे राउंड अगर देखोगे ये दूसरा वाला जो पॉपुलेशन ग्रोथ है, मतलब पॉपुलेशन है सिटी का, ये 40 है ना। 40 का दुगुना कितना होता है 80, तो 80 या फिर 80 से ज्यादा अगर पॉपुलेशन ए में हो तो हम उसको प्राइमेट सिटी कहेंगे। तो पहला वाला तो प्राइमेट सिटी का गुण पास कर लिया, मतलब जी हाँ ये प्राइमेट सिटी है, बट क्या दूसरा वाला है? नहीं, दूसरा वाला प्राइमेट सिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो यहां पर 55 पॉपुलेशन है, 55 का दुगुना कितना होता है 110, है ना। मतलब अगर ए में 111 पॉपुलेशन भी हो जाए ना तो भी ए प्राइमेट सिटी होता, बट यहां पर तो 100 ही पॉपुलेशन है, इसीलिए बी केस में जो है ये जो है प्राइमेट सिटी नहीं है। तो आप इसका डेफिनेशन, मेन डेफिनेशन समझ गए क्या होता है। इसके कुछ कुछ अगर एग्जाम्पल देंगे हम लोग दुनिया से, तो इंग्लैंड में अगर देख लीजिएगा सबसे बड़ा शहर है वहां पर लंदन, ठीक है।
इनफैक्ट वहां का जो दूसरा बड़ा शहर है ना, लिवरपूल, उससे लंदन 7 गुना बड़ा है, है ना। यहां पर तो मिनिमम 2 गुना ही बात बोला गया था, मतलब जी हाँ, इंग्लैंड में जो है प्राइमेट सिटी एग्जिस्ट करता है। वैसे ही आ जाते हैं डेनमार्क में। डेनमार्क में अगर देख लीजिएगा, कोपेनहेगन जो कि सबसे बड़ा शहर है वहां का, वहां के डेनमार्क के दूसरे बड़े शहर आरहस से 9 गुना बड़ा है। मतलब वहां पर कोपेनहेगन जो है वो जो है प्राइमेट सिटी है, वो वहां का मुख्य शहर है। मतलब हम लोग क्या समझे दैट कोई भी रीजन में जो प्राइमेट सिटी होता है ना, वो बहुत ज्यादा डोमिनेट करता है उस रीजन में। क्यों? क्योंकि वो सिटी जो है सबसे बड़ा सिटी है, सबसे लार्जेस्ट सिटी है। और ऑफ कोर्स अगर लार्जेस्ट सिटी होगा तो कॉमन सेंस लगा लीजिए, वहां पर सर्विसेज, गुड्स, है ना, डिफरेंट जो फंक्शनल एक्टिविटीज बहुत ज्यादा होगी respectively to other regions of that very particular region, right. अब टिपिकली अगर देख ले तो ये सब कौन ऐसे रीजन होते हैं जो क्या ऑफ कोर्स जहां पर प्राइमेट सिटी एग्जिस्ट करती है। देखो पहले तो एक छोटा क्राइटेरिया आपको दे देता हूं दैट ज्यादातर आप प्राइमेट सिटीज जो देखोगे ना, छोटे छोटे रीजन में ही आपको देखने को मिलेगा, छोटे छोटे कंट्रीज में ही देखने को मिलेगा। जैसे इंग्लैंड, इंग्लैंड उतना बड़ा नहीं है, छोटा ही है, है ना। डेनमार्क भी बहुत छोटा है, है ना। अच्छा अब सोचिए अगर ये बड़ा कंट्री होता है ना, डेनमार्क बहुत बड़ा कंट्री होता है ना, तो क्या होता दैट यहाँ के लोग बोलते हैं अरे भाई ये कोपेनहेगन को बड़ा कर रहे हो, मेरे को क्यों नहीं, मैंने यहाँ पर भी तो रिसोर्सेज आने चाहिए, ठीक है। तो लोग प्रोटेस्ट करने लग जाएंगे ना बड़े बड़े रीजन्स में। जैसे इंडिया बहुत बड़ा है, इंडिया में है नहीं प्राइमेट सिटी, है ना। यूएसए बहुत बड़ा है, तो यूएसए में कैसे प्राइमेट सिटी हो सकता है? अगर एक सिटी को अगर आप बड़ा कर रहे हो तो दूसरे प्रोविंस के लोग जो है ऑब्जेक्शंस उठाएंगे दैट देखो हर जगह जो है इक्वल वे में आपका डेवलपमेंट होना चाहिए, राइट। तो यही चीज है, अगर छोटे छोटे देश है तो वहां पर प्राइमेट सिटी का मिलने का प्रोबेबिलिटी ज्यादा होता है। और भी बहुत सारे क्राइटेरियाज होते हैं जो कि डिफाइन करता है प्राइमेट सिटी का प्रेजेंस कोई भी रीजन में। जैसे वो रीजन अगर आपका कल्चरल हब हो, जैसे सोचो एक कोई पर्टिकुलर रीजन, जैसे आप यूके ही ले लो, मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन जो है क्रिश्चियंस है, राइट। तो अगेन वो कल्चर जो है एक है। अगर सोचो वहीं पर जो है मल्टीकल्चरल कंट्री होता है इंडिया के तरह, राइट, तो जो प्राइमेट सिटी होता है ना, वहां के कल्चर, वहां के तो कल्चरल लोग खुश होते हैं, बट दूसरे कल्चर के लोग जो होते हैं वो काफी ज्यादा नाराज हो जाते हैं, राइट। तो इसलिए एक साथ लेकर चलना होता है। इसलिए अगर सोचो कल्चरल हब है कोई रीजन, जैसे पेरिस सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। इनफैक्ट बोला जाता है that Paris की जो स्थापना हुई थी ना, वो एक रोमांटिक आइडिया में हुई थी। और वो रोमांटिक आइडिया क्या था, that the way of people living in Paris is the definition of what it means to be French. अगर आप फ्रेंच हो then the living condition The way you live in Paris, that is what it matters, right. तो इसका अगेन कल्चरल इंपैक्ट बहुत बड़ा है, है ना। तो अगेन इसीलिए इन टाइप के रीजन्स में जो है, that is France में भी जो है आपको प्राइमेट सिटीज देखने को मिलेगा, और वहां की पेरिस जो है सबसे बड़ी रीजन है, राइट। तो वही है, एक तो कल्चरल हब होना चाहिए, दूसरा जो होना चाहिए फैक्टर वो है इकोनॉमिक पावर हाउस। जी हाँ, लंदन भी जो है वो पूरा इंग्लैंड का इकोनॉमिक पावर हाउस है, इसीलिए वो इतना बड़ा है। डेनमार्क का कोपेनहेगन सबसे बड़ा इकोनॉमिक पावर हाउस है, क्योंकि कैपिटल रीजन भी है और वहां पर ही सारे गुड्स, सारे सर्विसेज, एडमिनिस्ट्रेटिव फैसिलिटी, सारे administrative functions and any sort of functions जो है मैक्सिमम वहीं पर डोमिनेट करते हैं, राइट। इसीलिए वो प्राइमेट सिटी है, इसीलिए वो सिटी जो है बढ़ता बढ़ता माने बढ़ रहा है, बढ़ रहा है बहुत ज्यादा, ठीक है। यही नहीं, डिफरेंट पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का भी पावर हाउस होता है वो वाला रीजन। ऑफ कोर्स यार, वो मतलब जैसे दिल्ली इंडिया में बहुत बड़ा शहर है, राइट, तो वहीं पर पॉलिटिकल फंक्शंस ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। फ्रांस का पेरिस बहुत ज्यादा बड़ा शहर है, तो वहां पर आपको पॉलिटिकल फंक्शंस देखने को मिलेंगे, राइट। और वैसे ही डिफरेंट जो भी देश का कैपिटल सिटी है वो सबसे यूजुअली सब ज्यादातर बड़ा होता है, ठीक है। जैसे यहां पर लिखा भी हुआ है that France में जो है पेरिस सबसे बड़ा है, दूसरा है मार्शलिस, मतलब इसका 2 गुना से भी ज्यादा पॉपुलेशन है, ठीक है, और नेक्स्ट है लियोन, राइट। सो बेसिकली ये कुछ कुछ इंटरनेशनल एग्जांपल है जो कि आप लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये पेपर 1 है, ठीक है। पेपर 1 में always make sure that try to incorporate the international examples into it, right. So यहां पर क्लियरली हमें दिख रहा है that Paris में जो है पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, मार्शलिस में पॉपुलेशन रिस्पेक्टिवली कम है, एंड ऑफ कोर्स वैसे ही जो घटते रहता है, बट आपको क्लियरली दिख भी रहा होगा दैट इसके जो है 2 गुना से भी ज्यादा है मतलब पॉपुलेशन प्राइमेट सिटी में, ठीक है। यही जो है मेन फैक्टर है जो कि हमें याद करना पड़ेगा या फिर दिमाग में आपको रखना है, ठीक है। अच्छा, अब सवाल होता है ये आइडिया किसके द्वारा दिया गया था भाई? देखो, तो वो महानुभाव थे मार्क जेफरसन जी। 1939 में मार्क जेफरसन जी ने ये आइडिया दिया था प्राइमेट सिटी का, <coughs> माफ कीजिएगा। ओके, सो प्राइमेट सिटी जो है ओवरऑल इसका डेफिनेशन अगर देख लीजिए, अभी तक तो हम लोगों ने समझ ही गए हैं दैट यहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, बट साथ ही साथ कोई भी कंट्री का अगर कोई भी रीजन प्राइमेट सिटी है तो वहां पे पॉलिटिकल फंक्शंस, इकोनॉमिक फंक्शंस जो है प्रीडोमिनेंटली ज्यादा डोमिनेट करेंगे, है ना। और it is incomparable to other cities, मतलब जो बड़ा सिटी है ना दूसरे सिटी से अगर कंपेयर ही नहीं होता। यहाँ पे मतलब सब कुछ है यार, मतलब every facilities, population size, good services, है ना, सब कुछ फैसिलिटीज जो है बहुत ज्यादा हो, इसलिए इसका कंपेयर ऑफ कोर्स अब दूसरे शहरों से कर ही नहीं सकते। और हाँ, ऐसा नहीं है दैट ये सिर्फ बड़े बड़े रीजन में ही आपको मिलेगा, सिर्फ डेवलप्ड कंट्रीज में ही मिलेगा, नहीं, ऐसा नहीं है दैट सिर्फ हाँ नॉर्थ अमेरिका, कनाडा या फिर यूरोप, एशिया, हर एक रीजन में भी मिल सकता है, है ना। तो इसका कोई पर्टिकुलर क्राइटेरिया नहीं, डेवलप्ड कंट्रीज में भी हो सकता है, डेवलपिंग कंट्रीज में भी हो सकता है। बट हाँ, यहाँ पे हम लोग जरूर पढ़ेंगे आने वाले स्लाइड्स में that developed countries में जो है हमें इसका प्रोपोर्शन जो है ज्यादा देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि उनका कॉलोनियल हिस्ट्री था, वैसे ही वो लोग रहकर आए। और अभी जो कंट्रीज हैं जो कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज या फिर डेवलपिंग कंट्रीज जो भी आप बोल सकते हैं या फिर अंडर डेवलप्ड कंट्रीज, वो लोग ज्यादा बिलीव करते हैं दैट हर एक रीजन डेवलप हो। समझ रहे हो बात? तो यही चीज है। और एनीवेज, अब देख लेते हैं ग्लोबल लेवल में, दुनिया के लेवल में क्या कोई प्राइमेट सिटी एग्जिस्ट करती है? अगर करती है तो कैसे करती है? तो देख लीजिए दोस्तों।
दूसरे टॉपिक की, that is rank size rule, तो वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। टिल then अगर आपने अभी तक इसका PDF download नहीं किया हुआ है तो उसका नीचे में लिंक दिया हुआ है, उसको आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। सो इसी के साथ मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care and thank you for listening to the whole video guys, thank you very much.